किशन गंज टाउन हॉल के सामने जदियू जिलाधयक्ष सापुर बिहार सरकार के मंत्री नौशाद आलम के नितरुत में एक दिवसी भाजपा आरक्षण विरोधी धरना प्रदर्शन किया गया वही जदियू के जिलाधयक्ष सापुर बिहार सरकार के अलपसंखेक कल्याड विफाक के पुरुमंत्री नौशाद आलम ने भाजपा राजनीतियों के खलाप जम कर विरोध दर्श किया वही आलपसंखेक प्रकुष्ट के जिलाधयक्ष इस ते शाम अंजुम ने भी भाजपा के दोहरी निती के खिलाप रूश व्यक्त किया कि अब देख लेकर के धना परतसन दे रहे हैं क्या बात अभी जो नगर निकाय का एलेक्षन हो रहा है अथा जस अक्टूबर और 20 अक्टूबर को एलेक्षन होना लेक्षन है हाई कोट में जो रोक लगा दिया है इस पर अथी भिष्रा के आरक्षन को समाप्त करने के लिए उसी के देनोद में हम लोग जो भाजपा के जो चाल है भाजपा का जो रन नीती चल लए है कि हर परकार के आरक्षन को समाप्त किया जाए किस मुद्य को लेकर के आप धर्णा में बैचे हुए हैं उनके धर्णा में बैचे हैं भाजपा का पोल खोलने के लिए जब तक भाजपा के साथ में जदियु था तब तक नीतिस्मार अच्छा था आज उनके धर्णा में जदियु थाजपा के हट गई है तो नीतिस्मार गलत कैसे हो गया यह बोल खरने के लिए हम लोग नहीं जाएं